तो आज मैं फ्रेंट्स आपको जो है एक अच्छी एक बहुत इंपॉर्टेंट एक जानकारी देने वाला हूं इस वीडियो के माध्यम से कि अब जो है आप कोविड-19 का जो वेक्सिनिशन आपने किया होगा उसका आप जो सटिफिकेट हो है वो आप वट्सेप पे डाउनलोड कर सकते हैं तो आज मैं इसी के बारे मैं आपको डिटेल जानका रही दोंगा कि किस तरीके से आपने वट्सेप पे कुछ इक स्टेप्स को फॉलो करके जो है आपने उसको डाउनलोड करना है विकोज अब यह मेंडेटरी भी हो गया कि आप अगर कह कर सकते हैं तो आज मैं आपको इसी के बारे में जानकारी देने वाला हूँ तो आप इसको वीडियो को पूरा देखें ताकि शुरू से लेकर आपको प्रसेस मालूम चले कि किस तरीके से आपको वट्सेप के उपर यह सरीपे डाउनलोड करना है तो मैं फोन की स्क्रीन पे जो है ले जाकर आपको यह पूरा प्रसेस समझाऊंगा और उस पर दिखाऊंगा कि किस तरीके से आपका जो सरीफेट है कुछ ही सेकंड्स में जो है कुछ एक इजी स्टेप्स जो है फॉलो करके तुरंट जो है वो आम आदमी भी कर सकता है आरोगे सिर्थूव गरे पे ज जो है यह सारा प्रसेस समझाता हूं मोबाइल की स्क्रीन पर ले जाने से पहले मैं जो है आपको एक बात की इंफोर्मेशन देना चाहता हूं कि आपको जो है एक वटसेप नंबर जो है उसको सेव करना होगा अपने वटसेप पे चाए वो आप कोविड-19 certificate या किसी भी ने चलेगा और इस फोण में आपको सेव करना है जो आपका रिजिस्टर्ट नंबर था जिस पह जिस से जो आपने स्लॉट बोक किया अपने 67 का आपको सेव करना है ताकि आपको ऊप्र दूसरे नंबर पे सेवbn करोगगा तो कौई बात नहीं उसमें एक A terrible आता है तो वह आप आपको दूसरे नमबर पर आजाएगा जिस जो आपका रिस्टर नमबर होगा लेकिन बैटर रहेगा कि अगर आप उसी नमबर पर सेव करें तो आपको एजी रहेगा उसी पर आपको एक OTP आएगा फिर OTP के द्वारा जो ही आगे वो सारा प्रसेस चलेगा और बस एक दो आपको आपको यह प्रसेस समझाता हूं आ जैसे मैंने वोटाफ़ैप पर मैंने आर्लडी सेव कर दिया है और नमबर आपको यहां दिखा देता हूं धिखिए यह नमबर होगले रहेगा यह जित्वा्ता करें 00115115 यह नमबर है मैं आपको जो है इसको description में भी दे दूँगा और screen पे भी आपको दिखा दूँगा आप देख सकते हैं देखे यह government का जो है ministry of health and family welfare का यह number है तो आप यहां से जो है इसको इसको save कर लिजी अपने phone में फिर यह WhatsApp का आपने इसको use करना है आप देखे यहां से process में आपको समझ जाता हूं कैसे करना है आपने यहां पर लिखना है download certificate यह download certificate इस तरह से आपने लिखना और इसको send कर देना है आप जैसे ही send करोगे वैसे देखिए आपको इस नंबर पर OTP आपको आ जाएगा अगर दूसरे नंबर पर होगा तो दूसरे पर आ जाएगा 732756 732756 आपने जो यह OTP इस नंबर पर आपको आया था आपने इसको send कर दाना है आप जैसे ही OTP send करोगे वैसे आपको पूरी detail आ जाएगी कि इस नंबर पर कौन-कौन आदमी जो है registered हुए थे इस नंबर से किस के जो है vaccination के slot book हुए थे तो देखिए आप यह पूरा information आपके सा का certificate चाहिए सपोस के जिए आपको number one का certificate चाहिए तो आपको simple ही यहाँ पे one type करना है that's it and send कर देना है आप जैसे send करोगे within a second जो है आपको इनकी जो है इनका certificate download हो के आ जाएगा देखिए यहाँ पे आपको एक message आ गया और यह देखिए आप यह PDF फाइल जो है यहाँ पे आ certificate यह निकिता ठाकुर का certificate जो है download हो चुका है अब for example अगर आपको चाहिए कि मुझे number 3 का यह number 2 का certificate download करना है तो same आपको process follow करना होगा download certificate और उसको send करना है then आपको OTP आएगा OTP जैसे ही आपका उसको OTP को यहाँ डाल के आपको send करना है और फिर वो जो तरीके से जो जिस त चोटा सा बड़ा easy process है इस process को follow करकर जो है आप अपना WhatsApp पे जो है certificate download कर सकते हैं तो यह था वह बहुत easy जो है step जो है मैंने आपको बताया कि किस तरीके से आपको इसको download करना है तो यह एक छोटा सा process था तो मुझे उमीद है कि आपको मेरा यह video जो है informative लगा होगा और अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज आप इससे like करें share करें ताकि यह maximum लोगों तो जा सके because covid का जो यह certificate है यह download करना सब के लिए important है तो काफी लोगों तक यह video जा सके ताकि हर एक जो है इसका फाइदा उठा सके और अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब ने किया है तो आप इससे प्रेस सब्सक्राइब कर लें thank you very much